अब तक हमने जो बात की वो हमने content की तो बात की लेकिन उसमें हम दाया दर textual content की बात कर रहे हैं तक हमने जैसे देखा के अगर लेंथी टक्ट्रील कांटेंट है तो बोरिंग हो जाता है या वह लोगों को डाजस इसी ली नहीं होता इमजेश बेसिकली इसी चीज़ के लिए हेल्प करते हैं और इमजेश से स्टॉरी बड़ी असान हो जाती है आपने कहावा तो सुनी होगी, अब पिक्चर इस वर्थ थाउजन वर्ड्स, तो ये कोई बिला वजा ऐसे कहावत ही बन जाती, असल में ये बिल्कुल फैक्ट है, तो मिसाल के तोर पे, अगर मैं आपको ये कहूँ, कि एक सैमसंग का एक नया मुबाइल आया है, जिसका नाम आते हैं, साथ मैं आपको ये फोटा भी दिखा दूँ, तो आपको कैसा लगेगा, अब आपको ज़दा समझ आएगी, या पहले आपको ज़दा समझ आ रही थी, इमेजेज बेसिकली एक्राइटली यही हमें हल्प करते हैं, कि अगर आपने किसी कॉन्टेंट को भेतर करना है, तो आप उसके लिए साथ विज्यू कॉन्टेंट भी देते हैं, इमेजेज की अल्टिमेट इंपोर्डन्स तो यही है, लेकिन इमेजेज की इसके इलावा क्या इंपोर्डन्स हो सकती है, SEO में हम इमेजेज को अज़र ट्राफिक सोर्स भी लेते हैं, So for example, अगर मुझे नया मुबाइल चुके आया है, मुझे उसकी फोटोस देखनी हैं, कि लगता कैसा है, मैंने सुना तो बहुत है, दोस्त कहते हैं कि जी बहुत अच्छा फोन है, और सब को लेना चाहिए, या वो इसकी तारीफ कर रहे थे, तो मुझे भी इस्तियाक होगा, कि मैं भी देखूँ, कि कौन सा वो मुबाइल फोन है, जो बेसिकली इस कदर पापुलर है, So मैं क्या करूँगा, मैं गूगल पे जाँँगा, तो मैं जाके वहाँ पर लिखूँगा, कि सैमसिंग गलक्सी नोट 9 के फोटो दिखा दो, So Google जैसे मैं यह टाइप करूँगा, तो आप देखेंगे कि कुछ इस तरह से आपको इमेजिस नजर आजेंगे, यह इमेजिस आ कहां से रहे हैं, So basically, यह इमेजिस आप ही की वेबसाइट से आ रहे हैं, Google शिर्फ इनको इंडेक्स करता आपके लिए, और अगर मैं इसको देखना चाह रहा हूँ, तो possibility है कल मैं इसको खरीदना भी चाहूँगा, So अगर आप images की SEO अच्छी करेंगे, तो आप भी यहाँ पर rank कर सकते हैं, और जब आप rank करेंगे, तो possibility है कि आप traffic gain कर लेंगे, So बात वहीं पर वापिस आती है, कि हम जब keyword research करते हैं, तो हमें उसमें यह भी अंदाजा हो जाएगा, कि कितने लोग Samsung Galaxy Note 9 धून रहे हैं, और कितने लोग उसकी सिरफ photos धून रहे हैं, और photos के बाद वो अपना decision चाहिब ले लें, So हमें यह देखना है कि अगर हम website अपनी इस तरह की है, कोई कि जिसमें हमारे images का content है, तो images हमें डालने हैं, और उसका properly optimize भी करना है, जब बात होती है optimization की, तो उसमें हम यह जूर देखेंगे, कि अगर हमने images यूज़ करने हैं, पर उसको इस तरह से हमने नहीं यूज़ करना है, कि हम किसी की images उठाएं, और वापिस उन्हीं को अपने content बना कर, हम उसमें लगा दें, So होता क्या है, तो डिजिटल में copyrights भी आपको देखने पड़ेंगे, आप सिर्फ अपने images लगा सकते हैं, आप किसी का image नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि वो copyright की violation होती है, और copyright की violation आपके नहीं करनी हैं, आपको अगर आप अपने website पे काम कर रहे हैं, तो आप खुद images create करें, अपने graphic designer से करवाएं, या आप को free tools भी यूज़ कर सकते हैं, जिन से आप images create कर सकते हैं, अगर आप थोड़े professional हैं, अगर आपको design आता है, या आपको tools यूज़ करना आते हैं, तो आप Adobe Photoshop या इस तरह के दूसरे tools यूज़ करके images create कर सकते हैं, लेकिन अगर आप photo images हैं, अलब अब तक कि आप में तस्वीर उतारी हैं, किसी scenery की या किसी person की, तो आप अपने camera से उतार सकते हैं, दाख कि आप किसी और की तस्वीरें लें, आप internet से तस्वीरें ले सकते हैं, अगर वो copyrighted नहीं हैं, तो आपको जब Google में आप search करते हैं, तो आप इस तरह के images धून लेंगे, यहाँ पर वो आप लिखा होता है, कि ये copyright violation नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी websites भी हैं, जो आपको images, free to use images, आपको allow करती हैं, आप net पर जाएंगे, तो आप images सेर्च करेंगे, और इसमें देख लेंगे, कि वो आपको किस तरह की copyright allow कर रहे हैं, तो make sure ये कर लेंगे, कि images use करें, बहुत important है, आपकी ना सिर्फ visual appeal के लिए, आपकी website के content के लिए, बलके Google से traffic के लिए भी, लेकिन सिर्फ आपको ये देखना कि वो copyrighted नहीं होने चाहिए है,